नमस्कार, आप देख रहे हैं लुक स्मार्ट। तो चलिए रुक करते हैं आज की प्रमुख और बड़ी खबर पर।
इन तेईस सीटों पर सपा भाजपा के बीच दिलचस्प होगा मुकाबला। लखनऊ में राजनाथ सिंह की इनसे होगी टक्कर। प्रदेश में तेईस लोकसभा सीटें ऐसी हैं जिन पर भाजपा और सपा दोनों दलों ने अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं। बस्ती में एक बार फिर मौजूदा सांसद हरीश द्विवेदी और राम प्रसाद चौधरी आमने सामने होंगे। पिछली बार हरीश द्विवेदी भाजपा के ही टिकट पर जीते थे, जबकि बस्ती सीट सपा बसपा गठबंधन के तहत बसपा के खाते में गई थी। बसपा ने राम प्रसाद चौधरी को अपना प्रत्याशी बनाया था, जबकि इस बार उन्हें सपा ने टिकट दिया था। लखनऊ में भाजपा प्रत्याशी राजनाथ सिंह और सपा प्रत्याशी रविदास मेहरोत्रा के बीच भिड़ंत होगी। कौशल किशोर का मुकाबला सपा के आर के चौधरी से होगा। सपा अभी तक इकतीस सीटों पर प्रत्याशी घोषित कर चुकी है। इसमें से संभल सीट के प्रत्याशी शफीकुर रहमान वर्ग का निधन हो चुका है, जबकि वाराणसी सीट गठबंधन के तहत कांग्रेस के खाते में जाने के कारण सपा ने वहाँ से अपने प्रत्याशी सुरेंद्र सिंह पटेल को वापस ले लिया है। इस तरह से सपा के आधिकारिक तौर पर उनतीस प्रत्याशी मैदान में हैं। मैदान में रह गए हैं। इनमें से तेईस सीटों पर शनिवार को भाजपा ने भी प्रत्याशी उतारकर राजनीतिक जंग की स्थिति पूरी तरह से साफ कर दी कि कहाँ से कौन आमने सामने होगा। इन तेईस सीटों पर सपा भाजपा में टक्कर। कैराना, मुजफ्फरनगर, एटा, आंवला, शाहजहांपुर सुरक्षित, खीरी, धौरहरा, हरदोई सुरक्षित, मिश्रित सुरक्षित, उन्नाव, मोहनलालगंज, लखनऊ, प्रतापगढ़, फर्रुखाबाद, अकबरपुर, बांदा, फैजाबाद, अम्बेडकर नगर, गोंडा, बस्ती, गोरखपुर व चंदौली, मुजफ्फरनगर में पिछले लोकसभा चुनाव में भाजपा के डॉक्टर संजीव बालियान का मुकाबला रालोद के अजीत सिंह से हुआ था। इस बार रालोद ने एनडीए के साथ आ जाने से पार्टी प्रमुख जयंत चौधरी डॉक्टर संजीव बालियान का प्रचार करते हुए देखेंगे, जबकि बालियान का मुकाबला सपा के हरेंद्र मलिक से होगा। उन्नाव में साक्षी महाराज के सामने अनु टंडन। एटा में पूर्व सीएम कल्याण सिंह के बेटे राजवीर सिंह राजू भैया का मुकाबला पिछली बार सरकार के देवेंद्र यादव से हुआ था, लेकिन इस बार सपा ने अपनी रणनीति बदलते हुए वहाँ यादव जाति का प्रत्याशी देने के बजाय देवेश शाक्य को उतारा है। उन्नाव में सपा ने इस बार अनु टंडन को टिकट दिया है, जो पिछली बार कांग्रेस की प्रत्याशी थी। इस तरह से अनु टंडन भाजपा प्रत्याशी व सांसद साक्षी महाराज के मुकाबले में होंगी। फैजाबाद सीट पर भाजपा के लल्लू सिंह का पिछली बार सपा के आनंद सेन यादव से मुकाबला हुआ था, जबकि इस बार पूर्व मंत्री अवधेश प्रसाद को सपा ने यहां से टिकट दिया है। गोंडा में भाजपा प्रत्याशी कीर्ति वर्धन सिंह के मुकाबले पूर्व मंत्री बेनी प्रसाद वर्मा की पौत्री श्रेया वर्मा सपा प्रत्याशी के रूप में होंगी। फर्रुखाबाद में भाजपा के मुकेश राजपूत के सामने इस बार सपा के डॉक्टर नवल किशोर शाक्य होंगे। आजमगढ़ में भाजपा प्रत्याशी व सांसद दिनेश लाल निरहुआ का मुकाबला सपा के प्रत्याशी अखिलेश यादव से हो सकता है। हालाँकि सपा ने अभी तक आधिकारिक रूप से अखिलेश के नाम की घोषणा नहीं की है।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी किसी बड़ी और खास खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए लुक स्मार्ट।